हाय फ्रेंड्स, मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं कि फेसबुक में वीडियो का ऑप्शन नहीं आ रहा है। सो फ्रेंड्स, कैसे लाएं? आपको ऊपर की साइड में दिख जाता है होम वाले ऑप्शन के जस्ट थर्ड नंबर वाला जो ऑप्शन है वीडियो का, ये जो ऑप्शन है इसमें आपको कई सारी वीडियो शो होती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, आप देख सकते हैं ये वाला जो ऑप्शन है थर्ड नंबर का, ये ऑप्शन अगर आप नहीं आ रहा है सो फ्रेंड्स कैसे लाएँ, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके लिए आपको है जो फेसबुक टीम को फीडबैक सेंड करना है, वो आप कैसे करेंगे। और फे फेसबुक टीम को फीडबैक सेंड करने से है जो जो आपकी प्रॉब्लम है वो फेसबुक टीम के पास चली जाती है और वो आपकी जो प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं और जो ऑप्शन नहीं आ रहा है उसे आपको प्रोवाइड प्रोवाइड कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, फीडबैक देने के लिए आपको ऊपर थ्री लाइन में क्लिक करना है और थ्री लाइन में क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की ओर दो ऑप्शन मिल जाते हैं, how to report abuse और second continue to report a problem. So friends, इनमें से आपको जो सेकंड वाला ऑप्शन है continue to report a problem, उस पर आपको क्लिक कर देना है और उस पर क्लिक करने के बाद है जो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर फिर से आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। फर्स्ट है इंक्लूड इन रिपोर्ट और second don't include in report. So friends, आपको फर्स्ट वाले पे इंक्लूड इन रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको कोई भी रीज़न सेलेक्ट कर लेना है। एज you wish, आप जो चाहें वो कर सकते हैं। जैसे कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो वीडियोस से रिलेटेड है तो मैं यहाँ पर वीडियोस वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेती हूँ। अब इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, डिस्क्राइब the issue जो दिख रहा है ये बॉक्स, इसमें आपको यहाँ पर इशू लिख देना है। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर आपको लिख देना है dear Facebook team, my Facebook video option not showing not showing please provide me this option as soon as possible और नीचे लिख देना है थैंक यू, आपको लिख देना है यहाँ पर। उसके बाद है ऊपर आपको है जो सेंड का ऑप्शन मिल जाता है, सेंड वाला लोगो और लिखा होता है सेंड रिपोर्ट, उस पर आपको क्लिक कर देना है। और उस पर क्लिक करने के बाद है जो ये आपका जो मैसेज है, ये जो फीडबैक है वो फेसबुक टीम के पास चल जाएगा और कुछ ही दिनों में आपको है जो वो वीडियो वाला ऑप्शन है जो प्रोवाइड कर देंगे। जो आपके फेसबुक में वीडियो वाला ऑप्शन नहीं आ रहा था ऊपर, वो आपको मिल जाएगा। सो ऐसे फ्रेंड्स आप भी फेसबुक में वीडियोस का ऑप्शन ला सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching in this video.